उस तरीका से कood किया गया है तो चलिए देखते हैं अगर आप इसको मेरे से पहले बना ले रहा है तो अपना इंसर जरूर कमेंट किजेगा, उसके बाद अपना answer को match किजेगा, ठीक है, इस इसी साल आया हुआ है, इससी के selection post 10th level में आया हुआ है, ठीक है, अगर आप बना ले रहा हैं तो अपना answer जरूर कमेंट किजेगा, ठीक है, जी चलिए देखते हैं कि आपने जाके विडियो को देख सकते हैं, हम पीन भी कर देंगे, आपको, आई बटन पर आपको पीन कर देंगे, इसको आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है, तो चलिए देखते हैं, इसमें क्या है, जिसे 3 से 24 हुआ है, तो 3 से 24 मतलब क्या हो जाएगा, इसका पोजिट, 18 से 9 मत तो इसको पूजिट किया है बैस 18 को 18 है इस डबल डिजिट में 18 इन दोनों को एड कर दिया आठ है नो लिखा हुआ है वैसे ही 9 सिंगल डिजिट में इसको पूजिट करके लिखा हुआ अब देखे एम क्या है डबल डिजिट में 13 तो इसको पूजिट करके 22 लिखा हुआ है मतलब आपको करना है कि प्लेस पहलू जो अगर सिंगल डिजिट में है प्लेस बैलू सिंगल डिजिट में है सिंगल डिजिट में है तो आपको क्या करना है तीन अपूजिट करना सिंगल वाले को ऊफूसित करना है एगर जो नमर है उनको एडिसेर्ट करना है सेम एड़ कर तर अहीं हो जाएगा अब इह एवन इसको पूजट करना है तो पूजट क्या हो जागा टू सिक्स अपका बी ओप्सब्स, हो जाएगा लेकिन आम लोग पूडा कर लेते हैं जैसे कि दो है तो दो क्या है इसका और तिम हो जाए गया इसका मतलब ऑपिशन्ट रहा है इस तरीका से इसको कोड किया गया है मतलब आप देख लीजिद प्लेट पैलो उसको उसी डिजिट को आड़ करके लिख दिया तो देखे इस तरीका से code किया गए बहुत अच्छा है इसको learn किजिए अगर आप देखे रहेंगे तो बनेगा otherwise नहीं नहीं बनेगा जो देखा रहेगा उससे बनेगा नहीं देखा रहेगा नहीं बनेगा ठीक है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो like करें, share करें, subscribe कर करें, take care, thank you.